बूंदी उत्सव के दूसरे दिन मंगलवार 23 नौंबर को सुबद 10 बजे चित्रकला वर्कशोप सुख महल बूंदी में शुरू हुई यहां बूंदी ब्रश के कलाकारों ने शुक महल के प्राकरतिक सोंद्रे को कूची से फलक पर उतारा दोपर बात कलाकारों के बनाये गई चित्रों का अतिदियों ने अवलोकन किया इसी दिन बूंदी की विरासत विश्यप चित्रकला प्रतियोगिता सुब़ 10 बजे सुख महल में शुरू हुई इसमें विध्यारतियों ने भाग लिया सरसे योजब ओपी गोष्वामी ने बताया कि प्रतियोगिता में प्रत्थम वर्ग में कक्षा 8 वी दित्ते वर्ग में कक्षा 12 वी तका दित्ते वर्ग में कोलेज स्तरकी विध्यारतियों ने भाग लिया प्रत्थम जे खित्ते विध्यारतियों ने भाग लिया झाल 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 के लगफ जाफ झाल कर दो, कर दो कर दो नहाओी प्रादार भारा लिए कर नाया है करल स्ब्साथ झाल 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 प्राप्ग कर दोब और करें। भी करें। प्राप्ग करें। कि थापक'll करा कि जुच्ऐ कि दूजस थाता Tan जोग जोजाए। फस्साल दो बच्पर बंच्भ जो शोस्टाइब जो घ्था सबस्टाइब जढ़ा है अप्लाइज दो टूज़ी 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 के लगा सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आप थे शचाओ बेयरों से भादों में जूदें तो नहीं नहीं से एंगर आप। कर दो नया साथ आच है अ कि थकैंड। है रटी है कर दो haul कर ठॉल नठोचो भाग नठोचो को वह जाओ जाओ जाओन। भाओ जाओ जाओन। अर दूज साइब कुछ। बून्दी उत्सव दो हजार दो हजार इकिस के आयोजन के उपलक्ष में कुरातत्त्र विभात के अधिन स्मारकों एवं प्रेटन स्तलों को निशुक रखा गया मंगरवार को भी 84 खंबोगी छत्री रानी जी की बावडी सुक महल एमम राच्किय संग्राले में आगनतुकों के लिए प्रवेश निशुलक रहा कर दो कर दो कर दो बूंदिव सव के अपलक्ष में हम सुखमेल पर खड़े हुए हैं और यहां पर जो लोक कलाकारा है इन लोक कलाकार में एक ऐसा आर्टिस्ट भी है और विद्ध्यारती भी है जिसको देखते हैं कौन सी पेंटिंग कहते हैं इसको स्केचिंग बोलते हैं इसको पेंचिल से बनाया जाता है इसमें कई परकार की स्केच होते है हाइपरियरिस्टिक स्केच, स्केचिंग और कलर स्केच और रियरिस्टिक स्केच और ये लोक कलाकार भी हो तो इसका उद्देश्य क्या है और आप कहां से आये होगा। मैं सर सहाबाद से आया हूँ जो बाराजले में राजस्थान में है सर और ये मैंने खुद से सीखा है। बूंदी शहर में जो सोशल मीडिया नेटवर्किंग को आगे बनाने के लिए एक दर्शन न्यूज चैनल जो आप लोगों द्वारा प्रादम किया गया है। कि आज जमाना सोशल मीडिया का है। सोशल मीडिया पर ही आप पूरे वर्ड बें अपनी बात कह सकते हैं। आपके द्वारा जो दर्शन न्यूज के नाम से एक प्लैफोर्म तेयार किया। बूंदी शहर की सभी प्रकार की समस्यां उत्साव और उत्सावों के बारे में विश्यू पड़ल पर जो एक सोशल मीडिया के माद्यम से परचार परसार जो अपनाया जा रहा है वो बहुत अच्छा है इन्होंने जो चालू किया है वो भी एक सराणिये कदम है आने वाले समय में बुंदी उस्फव के माद्यम से हम लोग विश्यू पड़ल पर जाने के लिए तैयार हैं दो साल बाद में हमने बुंदी उस्फव को वापिस जिला परशाशार ने प्रार्म किया है बुंदीवासी सब लोग आशा करते हैं कि आने वाले समय में जिस प्रकार से बुंदी तो राजस्तान का बुंदी पहला डेस्टिनेशन माना जाएगा कि जिसको लोग पसंद करेंगे बुंदी अच्छी जगह है, सुन्दर जगह है इसको सुन्दर बनाने में बुंदी के नागरिकों का हम लोगों का, सभी लोगों का सयोग भी आपक्षित है जहां-जहां कमिया हैं उनको पूरा करने के लिए आप जैसा प्लेटफारम मीडिया पर जो आया है यह हम लोगों को और बूंदी के परशाशन को या द्राज देताओं को एक नई दिशा देने का काम करेगा आप जागरुकता फेलाएंगे आपकी जागरुकता फेलाने के लि का आप लोगों से एक ही निवेदन है कि आप हमेशा जन समस्याओं पर जो आज सबसे बड़ी समस्या हमारे शहर में भी बनी हुई है वह आपके पीछे खड़ा हूआ यह तलाओ है जहां मैं खड़ा हूँ यह नगर परीशद है और जो पानी दिख रहा है यह रामगर अब राश्टी मंच तक पहुँचाने में आपका जो दर्शन न्यूज है वो बहुत सहयोगी साबित होगा हम सभी आशा करते हैं कि आप दिनो दिन पर गती करें और हम लोगों का सहयोग आप लोगों के साथ हमेशा कंदा से कंदा मिला कर रहेगा दर्शन न्यूज जो है आपका अपना विश्वास